हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel fashion CAD tech guide में एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे Optitex में Piece properties में कैसे इंफॉर्मेशन डालते हैं, जो कि आपको बहुत इंपॉर्टेंट होता है पैटर्न बनाते हुए। आपको पैटर्न बनाने में तो यदि आप कोई इन्फॉर्मेशन सही से नहीं डालेंगे तो भी चल जाएगा, बट मार्कर के टाइम में आपको प्रॉब्लम क्रिएट होगा। तो फ्रेंड, अब मेरा जो नेक्स्ट वीडियो है वो मार्कर पे होगा, इसलिए हम पहले पीस information का बता दे रहे हैं ताकि मार्कर में आपको कोई दिक्कत ना आए, मार्कर अच्छे से समझ में आए और कोई भी गलती ना करें। क्योंकि मार्कर यदि आपका गलती हो गया, एवरेज आपकी गलत हो गया, तो पूरा सीटमेंट आपका कॉस्ट ऊपर नीचे हो जाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि बिल्कुल ही सही आपको मार्कर लगे, एफिशिएंसी सही आए और कोई भी पार्ट मिसिंग ना हो या एक्स्ट्रा ना लगे, क्योंकि आप तो जानते ही हैं उसके रिजल्ट कितना बुरा आता है। जब मार्कर वगैरह है तो कई हज़ार पीस होते हैं, लाखों में पीस कई बार होते हैं, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। और फ्रेंड, मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम पीस पे इंफॉर्मेशन डालते हैं किस तरीके से, वो मैं आपको बताता हूँ। कभी भी पीस Piece properties खोलने के लिए पीस पे डबल क्लिक कर देते हैं या यहाँ पीस में जाएंगे और यहाँ पीस information डालते हैं। तो मैं सबसे पहले जो है हम स्टाइल नंबर डालते हैं। जब भी हम पीस बनाते हैं तो स्टाइल नंबर इनपुट करते हैं। स्टाइल नंबर डालने के लिए फ्रेंड ये आपको ग्लोबल पीस information में जाना होता है। ग्लोबल पीस information में जा कर के ये हमारा जैसे स्टाइल है तो इसको हम बॉटम वन टू थ्री मैंने एक स्टाइल नेम दे दिया। अब ये डबल क्लिक किया, ये देखिए बॉटम वन टू थ्री, बॉटम वन टू थ्री सभी पे ये आ गया। अब फ्रेंड इसमें हम Piece properties जब भी हम डबल क्लिक करेंगे, आपको मैंने पहले बताया Piece properties आएगा। Piece properties में आने के लिए आपका ये आ गया। अब इसमें देखिए एक जो फर्स्ट ऑप्शन है ये है प्रोटेक्ट, प्रोटेक्टेड। ये जब यदि प्रोटेक्टेड में चेक रहेगा तो ये कुछ इस तरीके से आपका, इस पे कोई भी टूल आप काम कीजिएगा तो ये हमें पूछेगा कि this piece is protected, do you want to remove the protection. Yes कीजिएगा तो इस पे वर्क कर पाएंगे, नो कीजिएगा तो नहीं कर पाएंगे। तो ये हमारा प्रोटेक्टर। जो लोअर वर्जन होते हैं इसमें ये प्रोटेक्शन लग कब जाती है, जो लोअर वर्जन होते हैं तो या जैसे मिरर है, मिरर है और इसको जब आप कीजिएगा ओपन हाफ तो ये ओपन हो जाएगा, बट ये प्रोटेक्शन लगने के बाद ये ऐसे दिखने लगता है। बट ये जो हमारा है ये 21 है तो इसमें करने पे नहीं लग रहा है, बट लोअर वर्जन में लग जाता है, इसलिए आपको ये बता रहा हूँ। उसके बाद फ्रेंड नीचे आते हैं ये नेम। नेम जो है हमारा यहाँ पे ये जैसे है, ये मेरा फ्रंट है, फ्रंट हो गया। और इसके बाद इसमें हम कट लिखते हैं, नेम फ्रंट लिख दिए, कट लिखते हैं हम टू, और कट टू में यहाँ पे करके ये पेयर में ये चेक करेंगे और क्वांटिटी वन कर देंगे। जब भी हम कट टू रहेगा तो यहाँ पेयर करेंगे और ये हमारा क्वांटिटी वन होगा यदि कट टू है तो। मतलब जब भी आ, हमारा कट जितना रहेगा चार छः आठ दस बारह चौदह इस तरीके से जोड़े में, तो यहाँ पे हमारा चेक लगेगा पेयर में, और जितना यहाँ कट रहेगा उसके आधे क्वांटिटी यहाँ पे रहेगा, मतलब उतना जोड़ा हो गया। अब जैसे कि हमारा ये पॉकेट है, पॉकेट के लिए मैंने इसमें पॉकेट लिख देता हूँ, पॉकेट मैंने लिख दिया और इसको कट ये चार लगेगा तो यहाँ पेयर कर दिए और ये क्वांटिटी दो दे दिया। देखिए यहाँ पे चार है तो इसका आधा यहाँ दो है क्योंकि ये पेयर है। वही यदि इसी केस में मान के चलिए कि ये मेरा है और ये वेस्ट लूप है, यदि इसमें ये कट थ्री लग रहा है, कट थ्री, तो यहाँ पे पेयर नहीं करेंगे, यहाँ पे सीधे सीधे थ्री दे देंगे, मतलब एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह इस तरीके का जो आएगा उसमें हम पेयर नहीं करेंगे और जितना कट होगा क्वांटिटी में भी उतना ही डालेंगे। और मटेरियल जो है हमारा वो शेल्फ है तो शेल्फ डाल देंगे। जैसे यहाँ पे ये शेल्फ है तो हम शेल्फ डाल देंगे। अब फ्रेंड ये तो हो गया हमारा शेल्फ का। अब किसी में यदि लाइनिंग होता है या फ्यूजिंग होता है, जैसे ये है हमारा बैंड, वेस्ट बैंड है, तो इसमें आपको पता है फ्यूजिंग लगेगी। तो इसमें फ्यूजिंग लगाने के लिए जैसे सेल्फ और कोमा और तब फ्यूजिंग लिखेंगे, प्लस नहीं लिखेंगे, कोमा लिखेंगे, तो हमारा फ्यूजिंग लिखा हुआ जो सेल्फ के बाद जो फ्यूजिंग कोमा लगा कर लिखेंगे तो ये हमारे मार्कर में बहुत ही आसानी से ये मार्कर सही लग जाएगा और बहुत आसानी से हम इसको पीस को प्लेस कर लेंगे। तो ये हमारा कुछ इस तरीके का इंफॉर्मेशन होना चाहिए। ये क्वालिटी जो है, क्वालिटी में क्या होता है, कई बार हमारे एक्सपोर्ट हाउस में या मर्चेंडाइजर या स्टोर से आपको कोड जनरेट किया हुआ मिलता है कि पीस की क्वालिटी क्या है, इसकी जीएसएम क्या है, पीस का फैब्रिक का कई बार नंबर मिलता है। तो वो क्वालिटी का आप नंबर, या जैसे आपको कॉटन ने ऊपर आपने मटेरियल में कॉटन लिख लिया, कॉटन में क्या है, कितने नंबर का है आपका, सिक्सटीज है, फोर्टीज है या कैमरिक है, किस तरीके से आपका जो भी है वो क्वालिटी आप लिख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑल पार्ट 11 पीस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप ऑल पार्ट या डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी मेंशन एक्स्ट्रा कर सकते हैं, जैसे कि डेट मेंशन कर सकते हैं, अपना नाम मेंशन कर सकते हैं, या पीस किस तरीके का है आपका सैंपल, पीपी है, प्रोटो है, फिट है या सीलर सैंपल है, किस तरीके का कर सकते हैं। ये टूल लेयर वगैरह का है तो इसका कोई और रिक्वायर्ड नहीं होता है ऐसे। और ये डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट है, इसमें क्या है आपको ये फॉन्ट वगैरह से रिलेटेड है जो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये जैसे एडजस्ट किए हमने, एडजस्ट करें देखिए ऊपर जा रहा है, तो ये हमें फॉन्ट साइज हमें चाहे तो यहाँ पे वैल्यू डाल के बढ़ा भी सकते हैं, देखिए बढ़ गया। और ये एंगल हम इसको यदि ज़ीरो कर देते हैं, देखिए सीधा हो गया, सेंटर हो गया। और यदि एंगल हमें ये 60 डिग्री पे कर देते हैं तो देखिए कुछ इस तरीके, तो ये हमारा ये इसको रोटेट करने के लिए है ये। तो ये कुछ इस तरीके से काम करता है। इसको हमें ज़ीरो कर देता हूँ। ये हाफ पीस है तो ये तो हम सेट हाफ वगैरह में जो भी बताए हैं वहाँ वही काम होता है, इससे यहाँ कोई ख़ास मतलब नहीं है। यदि यहाँ देखना भी है तो बस ये इस पर देखिए क्लिक कर दिए, ये हाफ है तो इसको हाफ पे हम चेक करेंगे, कभी ऐसा है तो ये बंद हो जाएगा और फिर इस पर क्लिक करेंगे तो ये खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ से हम बिहेवियर में देख लेते हैं। बिहेवियर में देखिए यहाँ पे एक है लॉक ऑटो रिशीम, इसमें यदि क्लिक हो जाता है आपका, इस पे जैसे क्लिक हो गया है। अब मैं यदि इसको मूव करता हूँ तो ये मेरा ये मूव हो जाएगा, बट जो हमारा सीम है वो मूव नहीं होगा, अपडेट नहीं होगा। तो इसको हम कंट्रोल जेड करते हैं और ये locks auto lock auto resume को यहाँ से रिमूव करके अब देखिए, अब जब मैं इसको मूव करूँगा तो देखिए सीम भी मेरा मूव कर रहा है। और वही काम ये ऑटो अपडेट नोच के साथ काम करता है, नोच को अपडेट ये नहीं होने देगा जब ये लॉक लगा रहेगा। तो ये हमेशा ध्यान रखें, नहीं तो आप ग्रेडिंग कर देंगे, सीम लॉक रहेगा तो आपका पीस तो चला जाएगा जो हमारा काउंटर है, बट ग्रेड पॉइंट चला जाएगा, बट सीम आपका वहीं का वहीं रह जाएगा, तो ये आपको दिक्कत करेगा। अब मैं देख लेता हूँ मार्कर एट्रीब्यूट। इसमें है आपको यदि मार्कर में जो पार्ट यूज नहीं करना है, यदि ये मैं कर दिया no not for use in marker, तो ये मार्कर में आपका यूज नहीं होगा। ये पोजीशन है none up down left and orient undefined है, और ये रोटेशन वन वे Two way, four way, eight way और एनी वे। तो ये हमारा जो वन वे नहीं, ये इस, आ, कोई ख़ास प्रिंट जो वन वे ही प्रिंट है उसके लिए ये यूज होता है। और ये टू वे है, ये ज़्यादातर टू वे ही यूज होता है बट प्रिंट के ऊपर। और फोर वे जो है इसमें एफिशिएंसी बहुत अच्छी आती है, बट बहुत कम फैब्रिक मिलते हैं जिसमें फोर वे आप कर सकते हैं। एनी वे, एट वे ये सब आप pattern निकालते समय चाहें तो एफिशिएंसी के लिए आप निकाल सकते हैं, सिर्फ pattern निकालने के लिए, ना कि कटिंग के लिए। तो ये आप ध्यान देंगे तो ये आपको सिर्फ pattern निकालने उकालने के लिए एफिशिएंसी पेपर बचेगा। बट आप सोचेंगे कि हम इससे कटिंग करेंगे ऐसे एट वे में या एनी वे में, तो वो नहीं होगा। ये हमारा फिश टाइल्ट टिल्ट का है, ये ये इसकी कोई यूज होता नहीं है वैसे, मैनुअल ऑप्टिमाइज वगैरह। और श्रिंकेज में आप ये श्रिंकेज जितना चाहे एक्स और वाई में आप डाल सकते हैं, परसेंटेज दो परसेंट चार परसेंट जितना आपको मिलता है, जो श्रिंकेज रिपोर्ट बनती है उसके आधार पे आप डाल के pattern को श्रिंक कर सकते हैं। ये हमारा बफर है, ये बफर आप जितना यहाँ पे पॉइंट टू फाइव मैंने डाला इंच में है, और ये आपको देख सकते हैं आप किस तरीके से राउंड में तो ये चारों तरफ आएगा, अप तो ये सिर्फ ऊपर आएगा, डाउन में डाउन लेफ्ट राइट ये सारा ही इस तरीके से कुछ बना हुआ है। ये लेफ्ट अप और डाउन, यदि लेफ्ट अप डाउन इसको सेलेक्ट करेंगे तो लेफ्ट में अप और डाउन में पड़ेगा। तो ये कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे हम देखते हैं साइज information. साइज information तो यहाँ सारा ही साइज दिखा रहा है, ये देख रहे हैं किस तरीके से साइज दिखा रहा है। इसमें जो बेस साइज है वो स्मॉल है। यदि आपको नहीं पता है कि कहाँ साइज डालते हैं तो हम आपको बता दें, ये ग्रेडिंग में जाएंगे, साइज टेबल में जा कर के यहाँ पे हमारा डाल लेते हैं। और जब ग्रेडिंग का जो हमारा वीडियो है उसमें हमने बताया है कि किस तरीके से साइज ऐड करते हैं। आपने यदि नहीं देखा है तो आप जाकर मेरे चैनल पर देख लें। नेक्स्ट जो हमारा फ्रेंड ये है वो रिपोर्ट, ये सभी जितने भी इसमें हमने इंफॉर्मेशन डाले उसे आप सेव कर सकते हैं रिपोर्ट को, और या प्रिंट दे सकते हैं। तो फ्रेंड आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो जो हमारा होगा वो मार्कर पे। तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद। जय हिंद।